नमस्कार विद्यार्थियों, एक बार फिर से मैं आप सभी का स्वागत करना चाहूँगा हमारे YouTube channel education news only के माध्यम से। दोस्तों, आज है पाँच जनवरी 2023, माफ़ करिएगा 24, और आज का जो बड़ा अपडेट है वो upsssc vdo re exam 2018 के रिलेटेड है। एक ऐसा एग्ज़ाम जिसको आज करीब करीब छः साल हो जाएंगे, इस साल में छः साल हो जाएंगे, लेकिन अभी तक जिसका जो फाइनल रिजल्ट है वो जारी नहीं हुआ है। ऐसे में बच्चे काफ़ी तक परेशान हैं। कट ऑफ को लेकर भी बात करेंगे, जो भी ज़रूरी अपडेट्स है आपके रिजल्ट को लेकर उसको लेकर बात करेंगे। तो उससे पहले बस आपसे एक छोटी सी विनती है, क्योंकि आप सभी विद्यार्थी हैं और आप तक सही समय पे सही जानकारी पहुंचना बहुत आवश्यक है। इसके लिए आप चैनल को ज़रूर ज्वाइन करें, ज़रूर सब्सक्राइब करें, ताकि भविष्य की जितनी भी अपडेट्स है आपको टाइम पे मिल सके। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर अपन बात करते हैं upsssc आयोग के बारे में, क्योंकि दोस्तों upsssc आयोग के अंदर कुछ अधिकारी ऐसे हैं जिनके द्वारा जो जानकारी हमें मिली है हम आप तक शेयर कर रहे हैं। इसमें काफ़ी बच्चे ट्रस्ट नहीं करते हैं, उन्हें ये लगता है कि ये वीडियो फेक है वगैरह वगैरह। तो देखिए, ऐसे विद्यार्थियों को हम ये वीडियो दिखाना भी नहीं चाहते हैं, क्योंकि जिन्हें ट्रस्ट ही नहीं है वो अपने हिसाब से वीडियो को जज करता है वगैरह वगैरह। लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं है। कुछ समय पहले की बात है, एक से दो तारीख यानी एक से दो दिसंबर के मध्य हमारे कुछ टीम के मेंबर्स और कुछ स्टूडेंट्स जो है लगातार upsssc आयोग के अंदर जाते हैं और वहाँ के कुछ लो लेवल के अधिकारी, मैं बड़े अधिकारियों की बात नहीं करता हूँ, कुछ अधिकारी ऐसे होते हैं जो अपने से बात करते हैं, कुछ पॉइंट्स पर तकलीफ़ को समझते हैं, हालांकि बहुत सारे नहीं समझते हैं, लेकिन जो भी समझते हैं उनके द्वारा जो हमें कारण मिले हैं तो उनके द्वारा एक ही चीज़ बताई जा रही है कि अभी तक इस परिणाम को लेकर कोई हलचल नहीं है, क्योंकि उनका जो प्रोसेस है दोस्तों वो दूसरे एग्ज़ाम पर उनका बड़ा फोकस है upsssc आयोग का, क्योंकि उनको वहाँ से फुर्सत नहीं मिल रही है। और साथ ही साथ जब तक बच्चे दबाव नहीं बनाते हैं, क्योंकि रोज़ अगर बच्चे जाएंगे तो फिर उससे दबाव बनता है, तो अगर कम संख्या में जाएंगे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो बहुत सारे बच्चों ने ये भी कहा है कि सर एक शांत रूप से धरना प्रदर्शन दिया जाए, तो बिल्कुल ये दिया जा सकता है, जिससे upsssc आयोग की जो आंखें हैं वो आप पर गड़ी रहे, क्योंकि उनको भी जो है जीत मिल चुकी है कि भाई इस बच्चों को कोई फ़र्क तो पड़ता है नहीं, छः से सात साल हो रहा है, तो तब तक ऐसा कुछ नहीं होगा, सिर्फ और सिर्फ बर्बादी होगी। तो अगर अपन शांतिपूर्ण तरीके से एकता बनाकर एकता बनाकर अगर इस तरह की शांत प्रदर्शन करें, बिना किसी हिंसा के, बिना किसी चोट पहुंचाए, बिना किसी आंदोलन के, मतलब ऐसा एक आंदोलन रहे जो सिर्फ और सिर्फ हमारे रिजल्ट को लेकर रहे। मतलब हमारा सिर्फ एक ही उद्देश्य रहना चाहिए कि भाई upsssc आयोग आप हमारे रिजल्ट पर काम करें, इस रिजल्ट पर फोकस बना के रखें। लेकिन फिर भी अधिकारियों के द्वारा एक चीज़ मिली है कि जनवरी के अंदर हम रिजल्ट जारी करेंगे, लेकिन ऐसा पॉसिबल ही नहीं है। धन्यवाद।